हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Tecno Spark 20 फ़ोन में आप लोग auto change wallpaper को कैसे बंद कर सकते हो। अगर आपके पास एक Tecno Spark 20 फ़ोन है और इस फ़ोन में जो है आपको auto change wallpaper को बंद कर देना है। आपका जो ये लॉक स्क्रीन का wallpaper है गाइस, वो जो है ऑटोमेटिकली चेंज हो रहा है। तो जब भी आप लोग अपने फ़ोन को लॉक अनलॉक कर रहे हो तो बार बार जो है वहाँ पर लॉक स्क्रीन wallpaper पे अलग अलग wallpaper शो हो रहे हैं, ठीक है गाइस। तो आपको जो ये पसंद नहीं आ रहा, आपको एक ही wallpaper को लॉक स्क्रीन में सेट कर देना है। तो कैसे आप लोग जो है इस auto change wallpaper को बंद कर सकते हो गाइस, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। auto change wallpaper को बंद करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस पर्सनलाइजेशन का। तो इस पर्सनलाइजेशन के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर से आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। लास्ट में आपको एक ऑप्शन मिलेगा मैगजीन लॉक स्क्रीन का, तो इस magazine लॉक स्क्रीन के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करते ही देख सकते हैं दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे। अगर दोनों ही ऑप्शन ऑन है तो आपके फ़ोन में auto change wallpaper problem देखने को मिलेगा। तो इसको बंद करने के लिए देख सकते हैं जो पहला वाला ऑप्शन है लॉक स्क्रीन कैरोसेल का, पहले तो इसको बंद कर दीजिए और ओके पे क्लिक कर दीजिए, बंद हो जाएगा। और जो नीचे वाला ऑप्शन है इसको भी क्लिक कीजिए और ओके पे क्लिक कर दीजिए। ऐसा करते ही ये भी बंद हो जाएगा। और ये दोनों ऑप्शन बंद होने के बाद आपका जो auto change wallpaper है वो भी बंद हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से जो है आप लोग अपने Tecno Spark 20 फ़ोन में auto change wallpaper को बंद कर सकते हो। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।